हम सबको लगता है ना KOTA बहुत सही जगह है, KOTA से टॉपर्स निकलते हैं, IIT JEE NEET के लिए बेस्ट जगह है, सबसे ज्यादा डॉक्टर्स एंड इंजीनियर्स KOTA से प्रोड्यूस होते हैं, टॉप कोचिंग्स हमें देखने को मिलती हैं, ये सारी चीजें हमें पता है। लेकिन गाइस आज मैं आपको बताने वाला हूँ KOTA की कुछ ऐसी डार्क रियलिटीज जो कि शायद ही आपको पता होंगी। अगर आप KOTA जाने का सोच रहे हैं IIT JEE या फिर NEET की प्रिपरेशन करने, तो ये कुछ ऐसी चीजें हैं जो कि अगर आपको पहले से पता होंगी तो आपको काफी हेल्प मिलेगी। इसी के साथ यार वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Number one, shuffling of batches. जब भी आप KOTA जाते हैं आपको लगता है कि यार हम टॉप टीचर्स से पढ़ेंगे, ठीक है, एकदम बढ़िया टीचर्स होंगे, बढ़िया माहौल होगा, लेकिन ऐसा होता नहीं है। जब भी आप किसी कोचिंग में ज्वाइन करते हैं या फिर एडमिशन लेते हैं तो स्टार्टिंग में आपका एक टेस्ट कंडक्ट होता है जिसके बेसिस पे आपको बैचेस मिलते हैं। अब ये जो बैचेस होते हैं ये बहुत सारे हमें देखने को मिलते हैं, आपके स्टार बैचेस से स्टार्ट होकर ये एल वन, एल टू और भी कई आगे तक जाते हैं। इसमें बुराई क्या है, अगर ज़्यादा बच्चे होंगे तो बैचेस तो बढ़ाने ही पड़ेंगे ना, ट्रू। लेकिन यहाँ पे जो लोअर बैचेस होते हैं उनमें टीचर्स आपको शायद उतने अच्छे नहीं देखने को मिलते हैं। यहाँ पे वो टीचर्स होते हैं जो कि डाउट काउंटर से स्टार्ट करते हैं, फिर उनको नीचे के बैचेस दिए जाते हैं, उनकी परफॉर्मेंस एंड उनके रिजल्ट के हिसाब से उनको ऊपर वाले बैचेस में अपग्रेड कर दिया जाता है। बेसिकली अगर आप लास्ट बैच में पढ़ रहे हो किसी कोचिंग के तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आपके एडवांस लेवल के क्वेश्चंस नहीं कराते हैं, आपको एक्सरसाइज थ्री जैसी शीट नहीं लगवाते हैं, आपको सिर्फ मेंस लेवल के क्वेश्चंस करा दिए जाते हैं। एंड वहाँ पे टीचर भी अज्यूम करके आता है यार कि यार लोअर बैच है तो यहाँ पे इतनी ही चीज़ें पढ़ानी है, तो वहाँ पे वो एडवांस लेवल को टच भी नहीं करते हैं। एंड ये जो बैचेस का शफल होना है ये स्टार्टिंग में ही नहीं, ये आपका बार बार होता है, ठीक है। इसमें प्रॉब्लम ये है कि अगर कोई स्टूडेंट है उसका टीचर के साथ कनेक्ट बैठ जाता है तो वो कई बार टूट जाता है एंड नए टीचर से उसका कनेक्ट नहीं बैठ पाता है, उसको ज़्यादा मतलब अच्छा नहीं लगता है। नेक्स्ट पॉइंट आता है पोचिंग ऑफ टीचर्स। अब गाइस KOTA में ना आप इंस्टीट्यूट्स का टर्नओवर देखोगे आप हिल जाओगे, मतलब हिल जाओगे। अब यहाँ पे क्या होता है, हर इंस्टीट्यूट चाहता है उनके पास बेस्ट टीचर्स हो, ठीक है। अगर बेस्ट टीचर्स होंगे तो बेस्ट रैंक्स निकलेंगी, जिसके कारण अगले साल के जो एडमिशंस हैं वो बहुत ज़्यादा होंगे, जिसका रिजल्ट होता है टीचर्स को दूसरे इंस्टीट्यूट से पोच करना या फिर उनको अच्छे पैकेजेस पे बुला लेना। अब KOTA में ये चीज़ इतनी नॉर्मल है कि वहाँ पे इंस्टीट्यूट सेलिब्रेट करते हैं कि अब एक्स कोचिंग के जो टीचर्स हैं वो अब हमारे यहाँ पढ़ा रहे हैं, बढ़िया बैनर्स वगैरह हर जगह लगाए जाते हैं वहाँ पे, मतलब बहुत नॉर्मल चीज़ है। कई बार ऐसा होता है कि एक इंस्टीट्यूट के टीचर्स, पूरे टीचर्स मिलके वो कोचिंग छोड़ देते हैं, एक नया इंस्टीट्यूट बना देते हैं, ऐसा बहुत बार हुआ है। अभी रिसेंटली हमने देखा कि कई टीचर्स एक एडटेक को छोड़ के दूसरे एडटेक कंपनी में ज्वाइन कर रहे हैं एंड इसके कारण ऑनलाइन बहुत बवाल हो रहा है, लेकिन ऑफलाइन इसको बहुत प्राउड तरीके से सेलिब्रेट किया जाता है कि भाई साहब अब वो कोचिंग के टीचर्स ना अब यहाँ पढ़ा रहे हैं, तो एक काम करो वहाँ छोड़ो यहाँ आ जाओ, ठीक है। ऐसे बहुत प्राउड तरीके से वहाँ पे बताया जाता है। तो ये बहुत टाइम से होता आ रहा है, ठीक है। हर कोचिंग इंस्टीट्यूट चाहेगा कि उसके पास बेस्ट टीचर्स हों, लेकिन अगर कोई टीचर बीच कोर्स में से वो छोड़ देता है तो ऐसे में नुकसान बच्चे का होता है, क्योंकि एक कनेक्ट बैठ जाता है स्टूडेंट और टीचर का, तो प्रॉब्लम जो है वो स्टूडेंट को ज़्यादा होती है। अब यहाँ पे टीचर्स की पोचिंग तो ठीक है, लेकिन अगला जो पॉइंट है वो सुन के आप डेफिनेटली शॉक होने वाले हो।
क्या आपने कभी सुना है स्टूडेंट्स की पोचिंग होना? यहाँ पे क्या होता है कि इंस्टीट्यूट्स की नज़र होती है टॉपर्स के ऊपर, ठीक है। मतलब KOTA में काफ़ी टॉपर्स आपको देखने को मिलते हैं एंड हर इंस्टीट्यूट की नज़र होती है कि यार हाँ ये इंस्टीट्यूट में ये ये टॉपर हैं एंड कोचिंग्स ट्राई करते हैं कि जो टॉपर है वो हमारे इंस्टीट्यूट में अनरोल कर ले, ठीक है। उसके लिए उसको बहुत मोटी रकम भी दी जाती है। एंड यहीं पे मैं आपको एक स्टोरी भी बताता हूँ। मेरे टाइम पे क्या हुआ था कि टीचर पढ़ा रहे थे, ठीक है, एंड एक मैसेज आता है फ़ोन पे टीचर के कि सेवन्थ रैंक आ गई है, ठीक है। टीचर इतना एक्साइट हो जाते हैं उस टाइम पे कि उनसे रहा नहीं जाता एंड वो क्लास में बता देते हैं। एंड मैं उसी क्लास में बैठा हुआ था। अब हुआ क्या कि एक से दस के बीच में ऑलरेडी कोचिंग के पास कुछ रैंक्स थी, ठीक है, एंड सेवन्थ रैंक आ गई का मतलब यहाँ पे आप गेस कर सकते हो कि यहाँ पे टीचर्स तो ठीक है, यहाँ पे स्टूडेंट्स की भी पोचिंग होती है, ठीक है। स्टूडेंट्स यार कोई भी अगर टॉपर है तो वो उसका जेई एडवांस देने से पहले ही लखपति बन चुका होता है KOTA में, ठीक है। यहाँ पे कोचिंग इंस्टीट्यूट्स की नज़र होती है हर टॉपर पे, ठीक है, क्योंकि टॉपर ऑलरेडी जो भी अच्छा परफॉर्म करता है वो दिख जाता है कोचिंग में एंड वो ट्राई करते हैं कि यार इस बंदे को यहाँ से उठा के हमारी कोचिंग में बुला ले, चाहे हमें कुछ भी करना पड़े। अब कई बार वो स्टूडेंट चला भी जाता है, कई बार नहीं चाहता है तो उसको डिस्टेंस प्रोग्राम सेल कर देते हैं, ठीक है, उसमें अनरोल करा देते हैं, ठीक है, कुछ दे देते हैं एंड बोलते हैं कि तुम्हारा नाम यूज़ कर ले रहे हैं, आप यहाँ पे अनरोल कर लो, कुछ नहीं है, कुछ नहीं देना एग्जाम एग्जाम बस अनरोल कर लो। अब यहाँ पे क्या होता है, कई बार आपने देखा होगा एक ही बच्चा है, ठीक है, उसकी फ़ोटो दो कोचिंग इंस्टीट्यूट ने छापी है, एक के नीचे लिखा होगा डिस्टेंस लर्निंग एंड एक के नीचे लिखा होगा क्लासरूम। ऐसी चीज़ें कई बार आपने देखी होंगी एंड ये शायद नॉर्मल स्टूडेंट को या फिर किसी पेरेंट को पता भी नहीं होता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें होती हैं KOTA में। टॉपर्स गेट स्पेशल ट्रीटमेंट, ठीक है। अब KOTA में क्या होता है कि एक फ्लोर जो होता है वो अलग से टॉपर्स के लिए होता है, ठीक है, एंड वो टॉपर्स वो होते हैं बेसिकली जो कि काफ़ी पहले से कोचिंग में पढ़ रहे होते हैं, मतलब फिफ्थ सिक्स सेवन से पढ़ रहे होते हैं, ठीक है, एंड उनको देख के समझ में आ जाता है इंस्टीट्यूट को कि यार हाँ इस बंदे में कुछ है, इसको स्पेशल ट्रीटमेंट दिया जाए। तो ऐसे स्टूडेंट्स के लिए अलग फ्लोर होता है जो एकदम टॉप टीचर्स होते हैं, बेसिकली उनको एच ओ डीज़ पढ़ा रहे होते हैं, ठीक है। एंड सेकेंड जो बात आती है, इनके लिए अलग से अपार्टमेंट्स होते हैं, हॉस्टल्स होते हैं, अच्छे से इनकी देख रेख करी जाती है, इनसे फीस वगैरह भी नहीं लेते हैं, है ना। तो ये इनको स्पेशल ट्रीटमेंट दिया जाता है। बेसिकली टॉपर्स जो होते हैं ना वो इन इंस्टीट्यूट्स की जान होती हैं, ठीक है, क्योंकि इन्हीं से रैंक्स आती हैं एंड इन्हीं से इनका जो बिजनेस है वो और ज़्यादा बढ़ता है। अब ठीक है, टॉपर्स को आप स्पेशल ट्रीटमेंट दे रहे हो, कोई बुराई नहीं है, लेकिन यहाँ पे जो नॉर्मल स्टूडेंट्स होते हैं, ठीक है, जो लोअर बैचेस के स्टूडेंट्स होते हैं, उनको कोई पूछता भी नहीं, ठीक है। वहाँ पे टीचर्स ना ऐसे डरा देते हैं कि तुम तीन सौ हो ना, तीन सौ में से शायद ही एक या दो बच्चे का एडवांस निकलेगा, ठीक है, ये रियलिटी है। तो टीचर्स ऐसे मतलब करते थे। नेक्स्ट जो पॉइंट आता है वो है साइबर कैफेज एडिक्शन। ये यार मतलब KOTA में ना ये मेला लगा होता है इस चीज़ का। आप देखोगे कि सौ दो सौ कंप्यूटर एक ही जगह पे हैं जहाँ पे आप बैठ के गेमिंग कर सकते हैं, आप मूवीज़ देख सकते हैं, आप सब कुछ कर सकते हैं। एंड ये एक ऐसी जगह है जहाँ बच्चे अपना बहुत Time waste करते हैं। अगर कोई वेब सीरीज़ लॉन्च हुई है, कोई एपिसोड आया है, ठीक है, कुछ मिनटों में आपको एपिसोड आपके फ़ोन में आप डाउनलोड करा सकते हैं, ठीक है। मतलब दस रुपये में, मेरे टाइम पे याद है मुझे, दस रुपये में छः मूवीज़, ठीक है, पाँच मूवीज़, तीन मूवीज़, इस टाइप की चीज़ें होती थी, ठीक है। आप उनको दस रुपये दोगे, आप मूवी बताओगे, वो आपके फ़ोन में डाउनलोड करके दे देंगे, ठीक है। इसी रीज़न से मैंने अपने टाइम में एक सैमसंग गुरु टाइप का फ़ोन मैंने रखा था अपने पास, ताकि मैं इन सारी चीज़ों से दूर रहूँ। वहाँ पे ऐसे ऐसे लोग आपको मिलेंगे जो दस दस ग्यारह ग्यारह घंटे उस कैफ़े में बिता देते हैं। अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या होती है कि स्टूडेंट जब पढ़ाई करता है ना तो उसको ना वो डोपामिन हिट नहीं मिल पाता है, ठीक है। वो थोड़ा सा लो हो जाता है, उसका कभी कभी मन नहीं करता है। एंड जैसे ही वो साइबर कैफे एक बार चला जाता है उसको डोपामिन हिट मिलता है एंड उसका ब्रेन बार बार क्रेव करता है कि यार एक बार थोड़ी देर गेमिंग कर लेता हूँ, गेमिंग कर लेता हूँ। एंड कभी कभी ना स्टूडेंट्स इतना ज़्यादा एडिक्ट हो जाते हैं कि वो क्लासेस बंक करने लगते हैं एंड वो साइबर कैफे में ही आठ आठ दस दस घंटे गुजार देते हैं। अगर आप KOTA जाने की सोच रहे हो प्लीज़ इन सारी चीज़ों को अवॉइड करना। एक बार आप जाओगे आपकी आदत हो जाएगी, आप अपनी पढ़ाई काफ़ी ज़्यादा ख़राब कर दोगे। नेक्स्ट जो पॉइंट आता है वो है easy availability of drugs, alcohol and weed. अब ये यार हर जगह आपको देखने को मिल जाता है, आप किसी भी सिटी शहर में चले जाओ सब चीज़ें मिल जाती हैं, अवेलेबल हो जाती हैं, लेकिन KOTA में भी आपको बहुत ज़्यादा मिलती हैं। यहाँ पे आप देखोगे कि अगर आप किसी हॉस्टल में हो तो वहाँ पे कोई ना कोई स्टूडेंट ऐसा होगा जो कि ये सारी चीज़ें करता होगा। एंड कई बार ऐसा होता है कि आपके फ्रेंड्स ही होते हैं एंड वो आपसे पूछते भी हैं कि यार एक बार ट्राई कर ले, कुछ नहीं होता है ना, अभी घर से बाहर आया तो एक बार तो ट्राई करना बनता है। ये सारी चीज़ें वहाँ पे होती हैं। अगर आप KOTA जा रहे हो तो ये सारी चीज़ों को ना बोलो, क्योंकि आप बहुत जल्दी एडिक्ट हो जाओगे वहाँ पे, ठीक है। मुझे याद है कि यार मेरे हॉस्टल में काफ़ी लोग ऐसे थे जो कि यार क्लासेस नहीं जाते थे, ठीक है, पूरे टाइम मतलब सुबह से चालू होते थे एंड शाम तक उनका यही सब चलता रहता था। एंड इसी रीज़न से मैंने वो हॉस्टल भी छोड़ दिया था। बहुत सारे स्टूडेंट्स आपको देखने को मिलेंगे जो कि खुद से IIT JEE की प्रिपरेशन नहीं करना चाहते हैं, लेकिन पेरेंट्स के थ्रू वो KOTA भेजा दिए जाते हैं। तो ऐसे स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन मैं आपको बोलूँगा कि अगर आप KOTA जा रहे हो, कभी यार कोई फ्रेंड आपको पूछे तो प्लीज़ उसको मना करना, क्योंकि अगर आप एक बार हाँ बोलोगे, ठीक है, कि यार ट्राई कर लेता हूँ, ठीक है, दूसरी बार आप जब भी आपको एग्ज़ाम अच्छा नहीं गया तो आप चाहोगे कि यार आज एग्ज़ाम नहीं गया, आज आज बस लास्ट है, ठीक है। थर्ड फिर यह होगा कि यार ये बस लास्ट है, इसके बाद नहीं करूँगा, कसम से नहीं करूँगा। एंड फोर्थ टाइम तक आते आते आप एडिक्ट हो चुके होगे, ठीक है, ये रियलिटी है। एंड KOTA यार बहुत टफ है, बहुत ऐसी सिचुएशंस आती है जहाँ पे आप इन सभी चीज़ों का सहारा लेने पे मजबूर हो सकते हो। I will suggest please say no to these things, बहुत ज़्यादा हार्मफुल है। नेक्स्ट जो पॉइंट आता है वो है डिप्रेशन एंड पेरेंट प्रेशर। ये वर्ड जितना सुनने में अजीब लगता है उससे कई ज़्यादा खतरनाक है। अब KOTA में आज जो भी स्टूडेंट है उसको एक ना एक बार इस डिप्रेशन वाले फेज से गुजरना पड़ता है। कभी यार एग्जाम्स में नंबर नहीं आते हैं, ठीक है, कभी यार बहुत मेहनत करते हैं, जो साइड वाला दोस्त है उसका सॉल्यूशन आ जाता है, ठीक है, दो मिनट में वो क्वेश्चन कर देता है एंड यहाँ पे हम लगे हुए हैं, आंसर नहीं आ रहा है, तो बहुत सारी चीज़ें हमें देखने को मिलती है, बहुत कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट होता है। तो ये जो फेज़ है वो स्टूडेंट्स की KOTA वाली जर्नी में डेफिनेटली आता ही आता है, ठीक है। तो पेरेंट्स का भी काफ़ी प्रेशर होता है, संडे को स्टूडेंट यहाँ पे एग्जाम दे के निकलता है, ठीक है। KOTA में यार आपको लाखों स्टूडेंट्स मिलते हैं, ठीक है, दस लाख के आसपास लोग IIT JEE का एग्जाम देते हैं एंड उसमें से कुछ हज़ार बच्चों का ही iit होता है। तो एग्जाम काफ़ी टफ होता है एंड ऐसे केस में अगर संडे को आप एग्जाम दे के बाहर निकल रहे हो, ठीक है, एंड दोपहर में या शाम को कॉल आता है, ठीक है, पेरेंट्स का कि एग्जाम क्यों नहीं अच्छा गया, तेरे तो टेन सी जी पी थे टेंथ में, ऐसा क्या हो रहा है। तो बहुत सारी चीज़ें स्टूडेंट के ऊपर आ जाती हैं एंड कई बार इन्हीं चीज़ों के कारण स्टूडेंट्स के मन में बहुत गलत थॉट्स भी आते हैं। नेक्स्ट जो पॉइंट आता है वो है मैस एंड फूड स्कैम। अब ये ना बहुत कॉमन है KOTA में। जब भी आप KOTA जाते हैं, ठीक है, आप अपना एडमिशन कराते हैं किसी हॉस्टल में, उस टाइम में, उस सीज़न के टाइम में आपको खाना बहुत अच्छा मिलता है, ठीक है, आपको फ्राइडे एंड संडे बढ़िया यहाँ पे स्पेशल मील्स मिलती हैं, ठीक है, आपको पनीर एंड जो भी चीज़ें होती हैं वो सारी चीज़ें आपको मिल रही होती हैं। लेकिन जैसे ये सीज़न खत्म होता है एडमिशन का, आपको अगेन बेकार सा खाना मिलता है। ये जब होता है जब पेरेंट्स देखने आते हैं ना हॉस्टल्स वगैरह, तो उनके टाइम पे बहुत बढ़िया खाना होता है। एंड जैसे ही पेरेंट्स चले जाते हैं उसके एक दो हफ्ते बाद से वापस खाना बेकार हो जाता है, ठीक है। एंड बहुत सारे स्टूडेंट्स को टाइफाइड हो जाता है, डेंगू हो जाता है, ठीक है। मैं आपको यहाँ पे एक टिप दूंगा कि जो आपकी मैस होगी ना उसको यार परमानेंट मत कराना, ठीक है। आप मतलब आपके एरिया में ही सौ मीटर दो सौ मीटर के आसपास आपको काफ़ी सारी मैस देखने को मिल जाएगी। तो मैं ये बोलूँगा कि अलग अलग मैस ट्राई करना, ठीक है, उससे आप बोर भी नहीं होगे। प्लस अगर आपको लगता है एक जगह खाना बेकार है तो आप शिफ्ट कर सकते हो दूसरी मैस पे, आपका पैसा वेस्ट नहीं होगा। नेक्स्ट जो यहाँ पे पॉइंट आता है वो है डेटिंग कल्चर। अब यार kota में क्या होता है कि यार आपकी ढाई सौ तीन सौ बच्चों की क्लास होती है, ठीक है, जिसमें से मुश्किल से दस पंद्रह फीमेल स्टूडेंट्स होते हैं, ठीक है। तो ऐसे में ना क्या होता है कि तीन सौ लोगों की क्लास है, ठीक है, एंड उसमें एक ना एक ऐसा मतलब आ, क्या कैसे बोलूँ यार, मैं कैसे बताऊँ, एंड उनमें से ना यार एक ना एक आपको खूबसूरत सी प्यारी सी लड़की होती है क्लास में, ठीक है, जिसपे आपके साथ साथ दो सौ ढाई सौ और जो लड़के हैं वो भी उस पर फिदा होते हैं, ठीक है। वो सब लोग अपना बेस्ट ट्राई कर रहे होते हैं जैसे जैसे कहानी सेट हो जाए। लेकिन मैं बोलूँगा कि यार इन सारी चीज़ों से दूर हो जाओ, ठीक है, क्योंकि कुछ नहीं होता है, आप लोगों का कहीं ना कहीं इन सब चीज़ों में Time waste होता है, ठीक है। हो सकता है उसका iit हो जाए एंड आपको फिर पंजाब जाना पड़े प्राइवेट कॉलेज में, तो ऐसी चीज़ें होती हैं। तो बोलूँगा कि यार डेटिंग कल्चर भी है वहाँ पे, ठीक है। मतलब kota में ना आपको हर चीज़ देखने को मिलती है यार, आपको जो करना है आप वो कर सकते हो। सबसे पहले यार आपको फ्रीडम मिल जाती है क्योंकि आपके पेरेंट्स साथ में नहीं होते हैं, ठीक है। अगर आपके पास पैसा है तो भाई आप सब कुछ कर सकते हो, आप नाम बोलो वो सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी, ठीक है। तो मैं आपको यही बोलूँगा अगर आप सीरियस हो IIT JEE को लेके, प्लीज़ इन सब में नहीं पढ़ो, कुछ उसका रिजल्ट नहीं निकलता है, दो साल बाद तुम कहीं और होगे, वो कहीं और होंगी, तो प्लीज़, है ना, ये बड़े भैया की तरह मैं आपको गाइड कर रहा हूँ, तो ठीक है। थोड़ा सा अजीब पॉइंट था लेकिन कोई बात नहीं, बताना तो है ही। अब यहाँ पे काफ़ी लोगों का डाउट आ सकता है कि क्या भैया kota जाना चाहिए कि नहीं, तो यार देखो जा सकते हो, ठीक है। kota में यार आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलती है, एक अलग एक्सपीरियंस होता है, आप बहुत स्ट्रांग बन जाते हो kota जाके। बोला जाता है कि अगर आप kota सर्वाइव कर लिया तो आप कहीं भी सर्वाइव कर सकते हो, ठीक है। आप इंडिया में कहीं भी चले जाओ, आप आराम से अकेले रह सकते हो, ठीक है। आप बाहर जाना चाहते हो बाहर रह सकते हो, ठीक है। तो होम सिकनेस जैसी चीज़ें जो है वो खत्म हो जाती हैं। एंड सेकंड जो है चीज़ है कि आपको kota ना फाइटर बना देता है, ठीक है। अगर आप kota में मेहनत कर लेते हो ना दो साल, तो शायद ही आप लाइफ में उतनी मेहनत अगेन कभी करने वाले हो, ठीक है। अगर आप उन्हें kota को दो साल दे दिए अच्छे से, भले आपका iit होता है नहीं होता है फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन आगे चल के फ्यूचर में अगर आप कोई दूसरा काम भी करते हैं तो डेफिनेटली आप उसमें बहुत अच्छा कर जाते हो, क्योंकि वो एक फाइटर वाली वो चीज़ आ जाती है कि हाँ कुछ ऐसे टिप्स मैं आपको देना चाहूँगा, अगर आप जा रहे हैं तो ये टिप्स को डेफिनेटली फॉलो करना, नहीं तो काफ़ी नुकसान आपके हो सकते हैं। पहली tip, never go to cyber cafe. एक बार जाओगे डोपामिन हिट करेगा, दूसरी बार एग्जाम्स वगैरह बेकार जाते हैं, ठीक है, अच्छा फील नहीं करते हो, आप अगेन जाओगे एंड ऐसे करके आप धीरे धीरे करके एडिक्ट हो जाओगे एंड then फिर आपका पढ़ाई में मन नहीं लगेगा। आप चाहो तो कोई स्पोर्ट वगैरह खेल सकते हो संडे के दिन, क्रिकेट हो गया या फिर जो भी अवेलेबल है आपके हॉस्टल के आसपास वो आप खेल सकते हो। सेकंड जो टिप आती है वो ये है कि अपना होमवर्क हर दिन आपको कंप्लीट करना है, ठीक है। आपका आज का होमवर्क कल तक बाकी नहीं रहना चाहिए। जो भी डीपीपी शीट आपको मिलती है करने के लिए वो आप हर दिन अगर आप करते हैं तो शायद आपको बैकलॉग वगैरह नहीं लगते हैं। थर्ड जो यहाँ पे टिप आती है वो है कि कभी भी अपनी क्लासेस बंक मत करना।
एक क्लास बंक करोगे आगे की क्लास में कुछ समझ नहीं आएगा एंड ऐसे ही करके एक चैप्टर आपका उड़ जाता है। तो कभी भी क्लासेस बंक मत करना। कभी भी लो फील कर रहे हो, अच्छा नहीं लग रहा है, मन नहीं कर रहा है, ठीक है, तो ऐसे केस में बोलूँगा कि क्लास चले जाना, ठीक है, भले हेड डाउन करके बैठ जाना, सुनते रहना क्या हो रहा है, ठीक है, बाकी मिस मत करना। फोर्थ जो टिप आती है कि ये सब चीज़ों में मत पड़ना, ठीक है, अल्कोहल वीड हो गया, सारी चीज़ें अवेलेबल हैं भाई वहाँ पे, ठीक है। आपको लोग पूछेंगे कि यार ट्राई कर ले, एक बार ट्राई कर ले, लेकिन अगर आप एक बार ट्राई करोगे, ठीक है, दूसरी बार करोगे, तीसरी बार, चौथी बार तक एडिक्ट हो चुके होगे, तो प्लीज़ कभी भी इन सब चीज़ों को ट्राई मत करना। नेक्स्ट जो पॉइंट आता है कि पेरेंट्स से यार रेगुलर बेसिस पे बात करना, चाहे वो पेरेंट्स हो, दीदी हो, भैया हो, इसके कारण ना आपको गलत थॉट्स नहीं आएंगे, ठीक है, आपको लगेगा कि हाँ कोई है मेरे साथ एंड कोई मुझे सपोर्ट कर रहा है। तो डेली यार पेरेंट्स से बात करना, मैंने कई स्टूडेंट्स को ऐसे देखा है कि यार पेरेंट्स के कॉल नहीं उठाते हैं, ठीक है, कॉल कट कर देते हैं, बहाना मार देते हैं कि मैं यहाँ हूँ वहाँ हूँ, ऐसा मत करना यार, ठीक है, पेरेंट्स से बात करते रहना, उनको भी अच्छा लगेगा, प्लस आपको भी यार गलत थॉट्स नहीं आएंगे। नेक्स्ट जो पॉइंट आता है वो है eat healthy, clean and nutritious. वहाँ पे यार बहुत गंदा खाना मिलता है मेस वगैरह में, ट्राई करना जैसे तैसे आपका जो न्यूट्रिशन है वो अच्छे से प्रॉपर पाए, ठीक है, प्रोटीन वगैरह लेते रहना। बहुत लोगों के बाल चले जाते हैं, ठीक है, वहाँ पे KOTA में एक ट्रेंड चलता है कि स्टूडेंट्स ना अपने हेड को शेव करा लेते हैं, मैंने भी कराया था, ठीक है, मत कराना, बहुत रिग्रेट होता है, तो इससे अच्छा शॉर्ट हेयर करा लेना एंड प्रोटीन वगैरह अच्छे से खाना, जिससे बाल वगैरह आपके नहीं जाएंगे। तो ये था गाइस आज का वीडियो, ठीक है, मैंने ट्राई किया यार कि वो सारी चीज़ें मैं आपको बता पाऊँ जो कि आपको शायद ऐसे नॉर्मल नहीं पता चलती हैं। KOTA में यार बहुत अच्छी चीज़ें भी हैं, बहुत बेकार चीज़ें भी हैं। अगर कोई बच्चा ये सोच के जाता है कि मुझे सिर्फ पढ़ाई करना है तो वो डेफिनेटली वहाँ जाके पढ़ाई करता है। एंड कोई बच्चा ऐसा होता है कि जिसका, जिसको पेरेंट्स के थ्रू भेज दिया जाता है एंड उसको पढ़ाई में कोई इंटरेस्ट नहीं है, तो वो ही बच्चा इन सभी चीज़ों में पढ़ता है। तो मेरी साइड से यही कोशिश थी कि मैं आपको सारी चीज़ें बता पाऊँ एंड आपको कुछ टिप्स दे पाऊँ। अगर कोई KOTA जा रहा है तो वो ये टिप्स फॉलो करके डेफिनेटली अपनी पढ़ाई को काफ़ी अच्छा कर सकता है। एंड इसी के साथ यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर सकते हो। अगर आप KOTA गए हो कभी, ठीक है, या फिर जाने वाले हो या फिर ऑलरेडी KOTA में हो, आप अपने एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हो कि क्या तीन चीज़ें ऐसी हुई हैं, ठीक है, डार्क चीज़ें जो कि शायद बाकी लोगों को नहीं पता है, ठीक है, एंड कोई भी KOTA जा रहा है तो उसको पहले से पता होना चाहिए। आप कमेंट करके बता सकते हो तीन ऐसी डार्क चीज़ें एंड तीन ऐसी पॉजिटिव चीज़ें। इसी के साथ यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Stay safe, peace out.